नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे A2Z process। आज हम बात करने वाले इस video में दोस्तों Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi Yojana का अगला किस्त का पैसा अप्रैल 2022 में किसको मिलेगा और किसको नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत लोग परेशान हैं कि पीएम किसान आधार ई केवाईसी को लेकर बहुत लोग का ई केवाईसी अभी तक नहीं हुआ है, इसलिए और बहुत लोग परेशान हैं कि अप्रैल 2022 में हमें पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले अपना नाम को चेक करें कि हमें मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है। तो कैसे चेक करें कि हमें मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है, तो दोस्तों इस video में आपको कंप्लीट PROCESS हम आपको बतलाया हूं, इसलिए इस video को लास्ट तक आपको जरूर देखना है। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा video को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। दोस्तों चेक करने के लिए सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है पीएम किसान। इस प्रकार से आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है पीएम किसान, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों Pradhanmantri Kisan Samman Nidhi Yojana का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। अब दोस्तों आप चेक करना चाहते हैं कि pm Kisan Samman Nidhi Yojana का अगला किस्त अप्रैल 2022 में मिलने वाला है हमें या नहीं मिलने वाला है। दोस्तों चेक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो इस प्रकार से आपको नीचे आना है, इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है बेनिफिशियरी डिटेल्स, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों चेक करने के लिए यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन दिया गया है, दो ऑप्शन से आप चेक कर सकते हैं। फर्स्ट में यहाँ पे दिया गया आधार नंबर से और सेकेंड में यहाँ पे दिया गया अकाउंट नंबर से। तो जिससे आप चेक करना चाहते हैं यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ से हम चेक करने वाले आधार नंबर से, तो आधार नंबर को सिलेक्ट रहने देते हैं। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर लेना है। उसके बाद गेट डाटा के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका पूरा डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि अभी तक आपको कितना इंस्टॉलमेंट आपको मिला है पीएम किसान का, इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है।
अब दोस्तों बात करते हैं कि अप्रैल 2022 में हमें पैसा मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसे हम थोड़ा इसे जूम करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, अगर आपका स्टेटस यहाँ पे दिखा रहा है waiting for approval by state, इस प्रकार से अगर आपका स्टेटस शो हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पे जो है कि आपको 100% जो है कि अप्रैल में जो आपको अगला किस्त का पैसा आने वाला है 100% आपको मिल जाएगा। अगर इस प्रकार के शो नहीं कर रहा होगा तो दोस्तों आपको जो है कि अगला किस्त जो आपको मिलने वाला है वो आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं कि अप्रैल 2022 में हमें अगला किस्त का पैसा मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है। अगर इस प्रकार से आपका स्टेटस शो कर रहा है तो दोस्तों आपको मिलेगा। अगर इस प्रकार से स्टेटस नहीं शो कर रहा है तो दोस्तों अगला किस्त आपको मिलने वाला नहीं है। तो दोस्तों अगर आपको video पसंद आए तो video को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।